नमस्कार साथियों, NewsClick में हम आपका स्वागत करते हैं। जीत भी अजीब होती है ना, सब कुछ भुला देती है। साल 2019 के चुनाव के पहले Rafale बहुत बड़ा मुद्दा था, लेकिन चुनाव जीतने के बाद मुद्दा एकदम से शांत हुआ। कल भी यही हुआ। Rafale की जब पहली आधिकारिक रूप से हैंडओवर किया गया पहला विमान, तब बस चर्चे हुए हवा में, लेकिन जो उसके पीछे मुद्दे जुड़े हुए थे, जो विवाद जुड़े हुए थे, उस पर कोई चर्चा नहीं हुआ। तो इसी पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ हैं डिफेंस मामलों के जानकार रघु। तो रघु, पहले ये आधिकारिक रूप से हैंडओवर करने का मतलब क्या है और आगे क्या है इसका पूरा प्रोसीजर, इसके बारे में बताएं।
देखिए, हैंडओवर दो प्रकार से हो सकते थे।
हम्म, हम्म,
या तो छः आठ हवाई जहाज़ इकट्ठे तैयार करके फिर उसको हैंडओवर करते, पर उसमें होता कि वो छः आठ महीने और टलता।
हम्म,
तो वो दिखाना चाह रहे हैं कि प्रोसेस रफ़ाल की डिलीवरी का शुरू हो चुका है। एक जहाज़ को हैंडओवर कर दिया, पर वो जहाज़ भारत नहीं आएगा, वो जहाज़ बाकी जहाज़ के साथ 2020 में आके मई के महीने में भारत आएगा।
हम्म,
क्योंकि स्वाभाविक है, ये तो आप भी जानेंगे कि एक स्क्वाड्रन में 18 हवाई जहाज़ होते हैं। अब आप तीन हवाई जहाज़ से तो स्क्वाड्रन शुरू नहीं करेंगे, तो कुछ मात्रा में जब हवाई जहाज़ होंगे तो वो इकट्ठे लेके आएंगे, और तब तक ये पहला जहाज़ जो है वो ट्रेनिंग पर्पस के लिए इस्तेमाल होगा। वहीं पे भारत से पायलट और टेक्निकल स्टाफ वो वहाँ जाएगा, इस जहाज़ पे ट्रेनिंग लेगा, और वो बाकी जब एयरक्राफ्ट तैयार हो जाएंगे तो उसको साथ लेके आएंगे।
हम्म। ये पूरा जो Rafale का मुद्दा था, इसके साथ विवाद भी बहुत गहरा जुड़ा हुआ है। इसके कीमतों में जो लेकर के बात की गई, कीमतों में अंतर की बात, Supreme Court का फैसला और भी सारी बातें, तो इसको अगर हम पहले से लेते हुए अब तक देखें तो पूरी कहानी अगर आप संक्षिप्त में बताएं।
जितने विवाद के मुद्दे उस टाइम पे खड़े हुए थे, आज भी वहीं के वहीं खड़े हैं।
हम्म,
कोई भी विवाद का मुद्दा रिजॉल्व नहीं हुआ है, उसकी ना सोल्यूशन निकली है। और मैं चार मुद्दों की तरफ पहले इशारा करता हूँ।
हम्म,
पहला तो ये कि वायुसेना ने ज़रूरत बताया था कि हमारे यहाँ वायुसेना में जहाज़ के मात्रा में बहुत गिरावट आई है, और जिस प्रकार के जहाज़ हम चाहते थे वो भारत के पास है नहीं। तो इसलिए उन्होंने आज नहीं बारह साल पहले ज़रूरत बताया था कि हमें 126 जहाज़ और चाहिए।
हम्म, हम्म,
फिर रफ़ाल पे डिसीजन हुआ कि ये वाला जहाज़ हम खरीदेंगे, वो भी 126। यकायक वो 126 को 36 कर दिए थे। तो आज भी वो सवाल खड़ा है कि जब आपको ज़रूरत थी 126 की, तो आप 36 एयरक्राफ्ट को लेके संतुष्ट हैं?
हम्म।
ये सरकार अपने आप को बहुत बड़ा राष्ट्रवादी सरकार कहता है और ख़ास करके सामरिक मामलों में, सुरक्षा के मामले में अपने आप को एक चैंपियन कहता है।
हम्म।
पर जब आपकी वायुसेना कह रही है मेरे को 126 जहाज़ की सख्त ज़रूरत है, तो आप भी 36 जहाज़ दिलवा के आप खुश हैं। पूजा तो आपने कर ली जहाज़ की, पर भारत की सुरक्षा का क्या होगा और हमारी सामरिक जो दृष्टि है, सामरिक जो पोजीशन है, उसका क्या होगा?
हम्म।
ये सवाल तो वहीं का वहीं खड़ा है।
हम्म। सामरिक वाला।
सामरिक वाला, सुरक्षा के बारे में क्या है आपकी नीति, उसको लेके रफ़ाल के डील के सौदे के दो साल बाद भारत ने फिर एक रिक्वेस्ट फॉर इंफॉर्मेशन निकाला 114 हवाई जहाज़ के लिए।
हम्म।
अब उसका प्रोसेस शुरू होगा, फिर उस पर टेंडर निकलेगा, फिर वो ख़रीदा जाएगा या नहीं ख़रीदा जाएगा, कुछ नहीं पता उसके बारे में। इसका क्या मतलब है कि 12 साल पहले जो 126 जहाज़ की ज़रूरत आपने महसूस की, वो हवा में गायब हो गया। अब 114 जो है वो अभी 5-6 साल और लगेंगे। तो ये मामला किसी के समझ की नहीं है और समझ के बाहर है। इसके साथ साथ बीच में एक उड़ती उड़ती खबर ये भी चली थी कि हम 36 रफ़ाल और ख़रीदेंगे। उसका भी कुछ पता नहीं चल रहा कि वो ख़रीदेंगे नहीं ख़रीदेंगे, ज़रूरत है कि नहीं है। सो इस मामले में अभी भी बहुत डाउट है। दूसरा सवाल जिसमें बहुत डाउट है वो ये आ, कि इसको ट्रांसफ़र ऑफ टेक्नोलॉजी तो नहीं होगा छत्तीस जहाज़ों के, पर कुछ ना कुछ ऑफसेट ज़रूर होगा। वो ऑफसेट होना है Anil Ambani अडाग ग्रुप के साथ। अडाग ग्रुप आज के दिन में वर्चुअली कंगाल है। अब कंगाल कंपनी है जिसको मैन्युफैक्चरिंग का कोई एक्सपीरियंस नहीं है और ख़ास करके हवाई जहाज़ के मैन्युफैक्चरिंग का कोई नहीं है। रफ़ाल के पुर्जे तो वो नहीं बनाएंगे, पर Dassault के निकले हुए एक सिविलियन जो जहाज़ है फैल्कन एग्जीक्यूटिव जेट, उसको बनाने वाली बात है। उसको भी क्या बना पाएंगे या नहीं बना पाएंगे, Dassault उसमें क्या करेगा क्या नहीं करेगा, ये भी एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है इसके ऊपर। और जो उस टाइम सवालिया निशान था वो आज के दिन भी खड़ा है, क्योंकि अडाग ग्रुप, Anil Ambani ग्रुप का अभी तक कोई पोजीशन रिजॉल्व नहीं हुआ है। So this is the second प्रॉब्लम जो अब अब भी वहीं खड़ा है जहाँ पहले था। तीसरा सवाल यह है कि भारत को सख्त ज़रूरत ये थी और आज भी है कि हमारे पास बड़े मुश्किल से हमने लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट तेजस को खड़ा करके निकाला है, पर हमने ये भी सोचा कि आधुनिक तकनीक को और हमें हासिल करना है और इसके लिए जितने हम बाहर के अग्रीमेंट्स करते हैं, हर एक में एक टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र का कंपोनेंट साथ जुड़ा हुआ है ताकि हम अपने क्षमता को बढ़ाएं।
हम्म। हम्म।
रफ़ाल कॉन्ट्रैक्ट में क्योंकि वो 126 से 36 को घटा दिया था, 126 आपने लिए होते तो हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स में आपका कुछ बनता कि एक ट्रांसफ़र ऑफ टेक्नोलॉजी भी होती, आप कुछ नई टेक्नोलॉजी वहाँ सीखते। 36 में वो है नहीं, ना रफ़ाल का कोई ऑफसेट हो रहा है, सिविलियन एयरक्राफ्ट का ऑफसेट है जिसमें क्योंकि Anil Ambani की कंपनी को कुछ नहीं पता, इसका मतलब वो काम जो है नाम के वास्ते हिंदुस्तान में होगा, काम करेंगे सब फ्रांसीसी कंपनी के लोग। तो टेक्नोलॉजी भी आपने हासिल नहीं की इतने बड़े सौदे के बाद भी। और चौथा सवाल जिसके अंदर कई सारे मुद्दे जुड़े हुए हैं वो है कीमत को लेकर। उसमें भी जितने सवाल उस टाइम उठाए गए थे वो आज के दिन भी है। आठ बिलियन यूरो में से तकरीबन डेढ़ यूरो, डेढ़ बिलियन यूरो तो केवल जो इंडिया स्पेसिफिक खास चीज़ें थी, टेक्नोलॉजीज थी, उसके लिए दिया गया है। और अब तक जितनी इंफॉर्मेशन है, हमने भी अपने न्यूज़ क्लिक में आर्टिकल छापे हैं, मैंने कई और पत्रिकाओं में आर्टिकल छापा है जिसमें ये दिखाया है कि ये इंडिया स्पेसिफिक जो एनहांसमेंट्स थे, कोई ख़ास बड़ी टेक्नोलॉजी नहीं थी और हमने पैसे दिए हैं डेढ़ बिलियन यूरो इनके लिए, जो कल को फ्रांस अपनी वायुसेना के लिए जो रफ़ाल ख़रीद रहा है उसमें भी ये इन्हीं का इस्तेमाल होगा। तो हमने फ्रेंच एयरफोर्स को एक तरह से सब्सिडी दी है इसको करने के लिए। सीएजी ने भी कई सारी ऐसे मुद्दों पे इशारा किया है, जो प्रोक्योरमेंट का प्रोसेस था उसमें Dassault को कैसे फेवर किया गया, प्रोसीजर को कैसे तोड़ मरोड़ किया, इसके बारे में Supreme Court, हमारे उच्च न्यायालय ने कुछ चीज़ों को सरकार ने उनको एक सील्ड लिफाफे में पकड़ाया, क्या कहा क्या नहीं कहा कुछ नहीं पता, और Supreme Court ने पता नहीं कैसे ये तय कर लिया कि प्रोसीजर में कोई प्रॉब्लम नहीं था, जबकि सीएजी ने पैरा बाय पैरा कई सारे ऐसी चीज़ों पे बताए।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म। प्रॉब्लम नहीं।
तो पूरा जो प्रोक्योरमेंट का प्रोसेस है उसमें सवालिया निशान है, जिसमें कीमत भी जुड़ा हुआ है, टेक्नोलॉजी भी जुड़ी हुई है, और उस पे अभी तक कोई स्पष्टता नहीं है और Supreme Court ने उसको दफना ही दिया है।
प्रधानमंत्री कार्यालय का इसमें बहुत बड़ा हस्तक्षेप रहा, जबकि ऐसे मामलों में डिफेंस मिनिस्ट्री की तरफ से हस्तक्षेप होना चाहिए था।
बिल्कुल।
यहाँ पे जो, क्योंकि प्रधानमंत्री का कार्यालय सीधे जुड़ता है, तो प्रक्रियाओं के साथ जो लापरवाही की गई, जो शायद जानबूझकर की गई होगी, और सीएजी में खासकर इसके बारे में कीमत बताया ही नहीं गया, उसको एक बार आप फिर से दोहराएं हमारे दर्शकों के लिए।
देखिए, ऐसा है, ज़्यादा इस पे डिटेल में जाने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि इसमें बहुत उलझे हुए डिटेल हैं, पर सीएजी ने इस पे ज़रूर इशारा किया है क्योंकि सरकार क्लियरली ये नहीं चाहती थी कि कीमत के डिटेल स्पष्टता से जनता के सामने रखा जाए।
हम्म।
तो जैसे आजकल का माहौल है, हम जानते हैं Modi सरकार के चलते हर आ, सरकारी संस्था, कॉन्स्टिट्यूशनल अथॉरिटी, उच्च न्यायालय तक सरकार की ही बात को मानते हुए चलती है। तो सीएजी ने भी वही किया, इसमें नई बात नहीं है। पर अगर आप सीएजी के रिपोर्ट को गौर से पढ़ेंगे तो उस पर कई इशारे इसकी तरफ किए गए हैं। बेशक उन्होंने एग्जैक्ट कीमत ना बताया हो, पर जितने ये प्रोसीजर को तोड़ मोड़ के किए गए हैं उसकी तरफ काफ़ी इशारा किया गया है।
हम्म हम्म हम्म
पर इस बात पे कि प्राइम मिनिस्टर्स ऑफिस ने इसको क्यों लिया, ये 36 का फैसला कैसे लिया 126 को बदल के, इसके बारे में सीएजी चुप था और आज भी ये खुलासा इसका नहीं किया गया कि इसके पीछे कारण क्या था एंड मोस्ट इम्पॉर्टेंटली कि फैसला किसने लिया,
हम्म।
इसके बारे में कोई स्पष्टता आज तक नहीं है। और Supreme Court को क्या दिया उस लिफाफे के अंदर ये भी किसी को नहीं पता।
हम्म। इसके बाद हिंदू की रिपोर्टें बहुत सारी प्रकाशित हुई Rafale को लेकर के कि निगोशिएशन टीम किस तरह से उसमें असंतुष्ट थी, उसके चार तीन सदस्य कहा करते थे कि इसको डील ना किया जाए, फिर बैंक गारंटी का मामला, लेटर ऑफ कंफर्ट जैसे शब्द सुनाई दिए। इसको फिर से अगर हम दोहराएं।
जैसे मैंने कहा कि प्रोसीजर में, प्रोक्योरमेंट के प्रोसेस में कई चरण होते हैं।
हम्म हम्म।
हर चरण में अगर आपने ढील दी, अगर किसी भी चीज़ को लेके आपने तोड़ मरोड़ के फैसला लिया, क्योंकि आपने एक बार तय कर लिया है कि आपने रफ़ाल को ख़रीदना है। जब दो जहाज़ में से एक जहाज़ आपने चुन लिया और ऐलान भी कर दिया कि मैं इस जहाज़ को ख़रीद रहा हूँ, तो आपके हाथ से जिसे कहते हैं बार्गेनिंग पावर, वो तो गया। बार्गेनिंग पावर तब आपके हाथ में रहता है जब दोनों जो बेचने वाली पार्टी हैं, आप दोनों को आखिर तक एक दूसरे के साथ टक्कर लेते हुए आप करेंगे, तब बार्गेनिंग आपके हाथ में होता है। जब आपने ये तय कर लिया कि मैंने लेना इन्हीं से है, तो आप क्या बार्गेन करोगे? तो मेरा तो ये मानना है कि भारत ने अपनी बार्गेनिंग पावर को उसी दिन खो दिया था जब उन्होंने एक एयरक्राफ्ट को निकाल के एक ही एयरक्राफ्ट जब रह गया था उनके पास, तो उसके साथ जब बार्गेनिंग की, फिर आप कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ कॉम्प्रोमाइज़ तो आपको निकालना होगा, क्योंकि एयरफोर्स वायुसेना भी आपके पीछे पड़ी होगी, जो भी सरकारी एजेंसी की भैया खरीद खरीद लो, नहीं तो हमें मतलब दिक्कत पड़ रही है, तो कुछ ना कुछ ये होगा। और इसमें कई हम जानते हैं कि धांधली हुई है, कई गलतियां की हैं इसमें।
हम्म हम्म।
अब उसके पीछे क्या इंटेंशन था, क्या नहीं था, कुछ लेन देन था नहीं था, इसके बारे में कुछ कहना आज के दिन में मेरे ख्याल से मुश्किल है, क्योंकि जो इन्फॉर्मेशन आपको मिल सकता था या कम से कम उच्च न्यायालय ने अगर इंक्वायरी की बात मानी होती और कुछ इंक्वायर अगर करते तब शायद कुछ इन चीज़ों पे रोशनी पड़ती, पर अगर वो नहीं हुआ तो अब हम क्या कर सकते हैं।
शुक्रिया इस विषय पर हमसे बातचीत करने के लिए। CAG की रिपोर्ट में एक खास बात थी, कीमतों की जगह पर अल्फ़ाबेट लिखे गए थे, ऐसी स्थिति थी। शुक्रिया, आप देखते रहिए NewsClick.